Hello everyone, microbiology series का ये लेक्चर नंबर तीसरा है। इसमें हम history of microbiology के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने Louis Pasteur, Antony van Leeuwenhoek, Robert Hooke, Robert Koch scientist के microbiology में क्या कंट्रीब्यूशन है इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट साइंटिस्ट जो हैं Edward Jenner, इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। Okay, so let's start now. Edward Jenner का जन्म 1749 में हुआ था और, और इनकी मृत्यु जो है 1823 में हुई थी। ओके, यह इंग्लिश फिजिशियन और साइंटिस्ट थे। इन्होंने वर्ल्ड की फर्स्ट वैक्सीन डेवलप किया स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट। ओके, स्मॉल पॉक्स जिसे चेचक कहा जाता है। स्मॉल पॉक्स वेरियोला वायरस से कॉज होता है, जो कि एक वायरस है, ये पॉक्स वायरस की कैटेगरी से बिलोंग करता है। ओके, वैक्सीन और वैक्सीनेशन वर्ड जो है डिराइव हुआ है वक्का से, जो कि काउ का लैटिन वर्ड है। ओके, Edward Jenner ने वैक्सीन कैसे डेवलप किया स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट, आइए हम इसके बारे में जानते हैं। ओके, उस समय स्मॉल पॉक्स इतना ज़्यादा फैला हुआ था कि स्मॉल पॉक्स के कारण सबकी डेथ होती जा रही थी, सबकी मृत्यु होती जा रही थी। तो Edward Jenner ने ऑब्जर्व किया कि जिन्हें काउ पॉक्स हुआ है, काउ के दूध निकालने वाले जो मिल्क मैड है उनको काउ पॉक्स हुआ था। तो जब ये स्मॉल पॉक्स के कांटेक्ट में आते थे तो इन्हें स्मॉल पॉक्स नहीं हो रहा था। तो Edward Jenner ने सोचा कि ऐसा क्या है जो मिल्क मैड है उनको काउ पॉक्स हुआ था, तो ऐसा क्या है कि स्मॉल पॉक्स के संपर्क में आने के बाद भी इन्हें स्मॉल पॉक्स नहीं हो रहा था। तब इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, मिल्क मैड जिसे काउ पॉक्स हुआ था उसके पस यानी कि ब्लिस्टर से सैंपल लिए और एक एट इयर्स के बालक जिसका नाम जेम्स फिप्स था उसके बॉडी में इंजेक्ट किए। तो Edward Jenner ने देखा कि यह बच्चा शीघ्र ही ठीक हो गया और उसके बाद उसे स्मॉल पॉक्स कभी नहीं हुआ। इस प्रकार से Edward Jenner ने फर्स्ट वैक्सीन स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट डेवलप किया। ओके, Edward Jenner को फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट साइंटिस्ट हैं Joseph Lister. Joseph Lister was born 1827 and die 1912। Okay, ये ब्रिटिश सर्जन और मेडिकल साइंटिस्ट थे। इन्हें फादर ऑफ एंटीसेप्टिक सर्जरी कहते हैं। 1861 में Joseph Lister ने ऑब्जर्व किया कि जो 50% पेशेंट जो है सेप्सिस के कारण इनकी मृत्यु हो रही थी। सेप्सिस क्या है? जो घाव होती है उस, उस जगह एकदम सड़न हो जाती है, सड़ने लगती है, जिसकी वजह से एक गैंग्रीन डिजीज़ हो जाती है, एक ऐसा इन्फेक्शन हो जाता है जो या तो उसको कट किया, उस स्थान को कट किया जाता है या पेशेंट की मृत्यु हो जाती है। ओके, तो इन्होंने देखा कि घाव के अंदर जो इन्फेक्शन हो रहा था माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण हो रहा था। तो इन्होंने फिर उसके बाद इन्होंने एंटीसेप्टिक सर्जरी डेवलप की। इन्होंने कार्बोलिक एसिड का यूज किया, जो कि स, जो भी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट थे उस पर कार्बोलिक एसिड का यूज करके स्प्रे किए, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे उसको किल किए, उसको डिस्ट्रॉय किए। इस प्रकार से जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे वो डिस्ट्रॉय हो गए। इस, इसके बाद इन्होंने ऑब्जर्व किया जो सेप्सिस के कारण पेशेंट की मृत्यु हो रही थी अब बहुत कम हो गई है, बहुत कम हो गई थी। इन्होंने इनके और कंट्रीब्यूशन क्या है, इन्होंने प्योर कल्चर टेक्निक को भी डेवलप किया। Joseph Lister ने सीरियल डाइल्यूशन टेक्निक को डेवलप किया, जिसमें इन्होंने सबसे पहले बैक्टीरिया लैक्टोबैसिलस को आइसोलेट किया सीरियल डाइल्यूशन करके। ओके, सीरियल डाइल्यूशन एक आइसोलेशन टेक्निक है जो किसी स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, किसी एक स्पेसिफिक किसी प्योर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आइसोलेट करने के लिए जो कि मिक्स कल्चर में होता है, तो हमें प्योर मिक्स कल्चर में होता है तो प्योर कॉलोनी चाहिए होती है, तो प्योर कॉलोनी को आइसोलेट करने के लिए सीरियल डाइल्यूशन करते हैं। नेक्स्ट साइंटिस्ट हैं Elie Metchnikoff. He was born 1845 and die 1916. ये लुइस पास्चर से एसोसिएटेड थे। ये रशियन जियोलॉजिस्ट थे, पेरिस में रहते थे और पास्चर इंस्टीट्यूट में काम करते। आइए अब हम इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में जानेंगे। इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न इम्यूनोलॉजी कहा जाता है। इन्होंने पहली बार प्रोबायोटिक्स का कॉन्सेप्ट दिया। प्रोबायोटिक्स मीन्स, प्रोबायोटिक्स जो है एक ऐसा लाइव बैक्टीरिया या ईस्ट होता है जो कि हमारे हेल्थ के लिए गुड होता है, स्पेशली जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम होते हैं उसके लिए। और ये कहाँ पाए जाते हैं? फूड में पाए जाते हैं, जैसे कि योगर्ट, दही में। ओके, इन्होंने नेक्स्ट इन्होंने फैगोसाइटोसिस टर्म दिया, जिसका मतलब होता है ईटिंग ऑफ सेल। फैगोसाइटोसिस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हमारे बॉडी की डब्ल्यूबीसी जो वाइट सेल होती हैं वो पैथोजन को किल करती है, इनगल्फ करती हैं, उसको खा जाती हैं। यानी कि जो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसे हमारे इम्यून सेल यानी कि जो डब्ल्यूबीसी होती है वो इनगल्फ कर लेती है, उसको खा जाती है, उस पैथोजन को डिस्ट्रॉय कर देती है। इन्हें नाइनटीन हंड्रेड एट में इन्हें कंट्रीब्यूशन ऑफ इम्यूनिटी के लिए नोबेल प्राइज़ प्राप्त हुआ था। ओके, अब हम नेक्स्ट साइंटिस्ट Paul Ehrlich के बारे में जानते हैं। इनका जन्म अठारह सौ चौवन में हुआ था और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ पंद्रह में हुई थी। एक जर्मन साइंटिस्ट थे। इन्होंने रॉबर्ट कोच के साथ काम किया था। इन्हें फादर ऑफ कीमोथेरेपी कहते हैं। अब हम इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में, जो microbiology में इनके क्या कंट्रीब्यूशन, इसके बारे में जानेंगे। इन्होंने टर्म कीमोथेरेपी दिया था। इन्होंने कीमोथेरेपी टर्म जो है उन्नीस सौ आठ में दिया था। ओके फ्रेंड्स, अगर क्वेश्चन में ये पूछे कि फादर ऑफ कीमोथेरेपी कौन है तो Father of chemotherapy Paul Ehrlich को कहते हैं। और अगर फादर ऑफ मॉडर्न कीमोथेरेपी के बारे में पूछो तो सिडनी फर्बर को कहते हैं। ओके, इन्होंने मैजिक बुलेट का कॉन्सेप्ट दिया, मैजिक बुलेट कहा जो सल्वर सर्वर्सन केमिकल्स, जो सर्वर्सन कंपाउंड होता है उसका यूज करके इन्होंने इन्फे इन्फेक्शियस डिजीज़ का ट्रीटमेंट किया जो कि सिफिलिस को टारगेट करता है बिना डैम बॉडी को नुकसान किए हुए। मतलब इन्होंने सल्वर्सन 606 केमिकल का यूज करके सिफिलिस कॉज करने वाले बैक्टीरिया होते हैं उसे डिस्ट्रॉय किए, जिसे मैं जिससे इन्होंने उसे मैजिक बुलेट कहा। इन्होंने स्टेन्स किए, टिश्यू और सेल्स को स्टेन किए। इसके बाद इन्होंने एसिड फर्स्ट स्टेनिंग डेवलप किए जो कि जिससे इन्होंने माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस को स्टेन किया। माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है ग्राम स्टेनिंग टेक्निक से स्टेन नहीं किया जा सकता, इसी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के लिए एसिड फास्ट टेक्निक डेवलप की है। ओके, इन्होंने न्यूक्लिएटेड आरबीसी के बारे में बताया जिसमें इन्होंने सब डिवाइड किए मे मेगालोब्लास्ट, माइक्रोब्लास्ट, नॉर्मोब्लास्ट और पोइकिलोब्लास्ट में। ओके, इन्होंने नेक्स्ट इन्होंने ल्यूकोसाइट को बताया जिसमें बेसोफिल, इओसिनोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स के बारे में बताया, जिसमें अलग अलग ग्रेनुल्स के बारे में भी बताया। इन्होंने नेक्स्ट इन्होंने एल्कलाइन डाई से मास्ट सेल को स्टेन किया और मास्ट सेल का नाम इन्होंने ही दिया था। नेक्स्ट कंट्रीब्यूशन इन्होंने जॉन्डिस पेशेंट के यूरिन में फर्स्ट टाइम बिलीरुबिन को डिटेक्ट किया। ओके, Paul Ehrlich जो है काम कर रहे थे एंटीटॉक्सिन फॉर डिप्थीरिया, जो कि एंटीबॉडी ब्लड से बाइंडिंग हो रही थी। तो इन्होंने बताया कि जो एंटीबॉडीज से बाइंडिंग हो रहा है, एंटीजन एक स्पेशल स्ट्रक्चर है जिसे साइड चेन कहा था, अब रिसेप्टर कहा जाता है। हम जो पढ़ते हैं एंटीजन एंटीबॉडी की बाइंडिंग और लॉक एंड की सिस्टम इन्होंने ही दिया था, जो जो एंटीजन एंटीबॉडीज़ की बाइंडिंग करती, इन्होंने इसे साइड चेन थ्योरी बताया था, जिसे हम जिसमें हम देखते हैं कि कोई पैथोजन या फॉरेन एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर इंटर किया और एंटीबॉडीज़ के रिसेप्टर से बाइंड हो गया, तो इसको इन्होंने साइड चेन प्रोसेस कहा था। जो एंटीबॉडीज़ से बाइंड हो गया था उसको इन्होंने साइड चेन प्रोसेस बताया था, जिसे अब रिसेप्टर कहते हैं। तो Paul Ehrlich ने एंटीबॉडीज़ को साइड चेन कहा और एंटीजन को टॉक्सिक कहा था। ओके, अब नेक्स्ट साइंटिस्ट हैं Alexander Fleming. इनका जन्म 1881 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1955 में हुई थी। ये बायोलॉजिस्ट, फार्माकोलॉजिस्ट और बॉटनिस्ट थे। ये बैक्टीरियोलॉजी, इम्यूनोलॉजी और कीमोथेरेपी पर ढेर सारे रिसर्च पेपर पब्लिश किए थे।
1923 में इन्होंने लाइसोजाइम की डिस्कवरी की है, जो जो कि एक एंजाइम है। इसके बाद जिसके लिए फेमस हुए थे वो है पेनिसिलिन। इन्होंने 1928 में फर्स्ट एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की खोज की थी। पेनिसिलिन की डिस्कवरी अनफॉर्चुनेटली हुई थी। Alexander Fleming जो है पेट्री डिश पर स्टेफाइलोकॉकस ऑरियस बैक्टीरिया पर काम कर रहे थे। सडन उन्होंने देखा कि फंगस की ग्रोथ हुई है पेट्री डिश पर, और जहाँ पर फंगस की ग्रोथ हुई थी वहाँ पर बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं हुई है। तो इन्होंने देखा कि फंगस, तो इन्होंने उस फंगस पर रिसर्च किया और पाया कि ये जो फंगस है बैक्टीरिया को किल करने के लिए सक्षम है, सक्षम था। उस फंगस को मोड्स बताया, जिसका नाम पेनिसिलियम दिया। इस प्रकार से वर्ल्ड की फर्स्ट एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की डिस्कवरी हुई थी। ओके, जो फंगस है ग्रीन मोड्स जो है पेनिसिलियम नोटेटम, पहली बार जो पेनिसिलिन आइसोलेट की गई थी पेनिसिलियम नोटेटम से, और अब जो है पेनिसिलिन आइसोलेट होती है पेनिसिलियम क्राइसोजेनम से। ओके, अलेक्जेंडर ने पेनिसिलिन की डिस्कवरी तो कर लिया पर इसका यूज़ नहीं कर पाए मेडिसिन के रूप में। तो इसका यूज 1940 में जो दूसरे साइंटिस्ट थे उन्होंने किया, जिसमें Ernest Chain, Howard Florey and Edward Abraham ने इन्होंने प्यूरिफाई किया। इन्होंने इन्होंने पेनिसिलिन को प्यूरिफाई किया फर्स्ट टाइम और इसका यूज बहुत बार किया, जिसका यूज वर्ल्ड वार सेकेंड में पेनिसिलिन का यूज हुआ। Okay, Fleming, Florey and Chain को 1945 में मेडिसिनल वर्क ऑन पेनिसिलिन के लिए नोबेल प्राइज़ प्राप्त हुआ। ओके, नेक्स्ट साइंटिस्ट हैं Selman Waksman. He was born 1888 and die 1973। Okay, Waksman एक बायोकेमिस्ट, बायोकेमिकल साइंटिस्ट थे। ये सॉयल microbiology डिपार्टमेंट में प्रोफेसर के रूप में कार्य करते थे। वैक्समैन ने स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक की खोज की। ये फर्स्ट एंटीबायोटिक एक्टिव थी जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के लिए एक्टिव थी, टीबी के पेशेंट के क्योर के लिए। ओके, उनको 1952 में नोबेल प्राइज़ मिला था फिजियोलॉजी और मेडिसिन में। ओके, 1922 में थायोबैसिलस थायोऑक्सीडेंट जो है वैक्समैन जेफरी के द्वारा डिस्कवर किया गया था। ओके, अब नेक्स्ट वीडियो में अगले साइंटिस्ट के बारे में जानेंगे। Okay, subscribe to stay connected. Okay, wait for next video. Thank you.